Hello students, so let us start with the next concept, so called orthogonality relations. So orthogonality relations से पहले मैं कुछ आपके साथ चीज़ें डिस्कस करना चाह रहा हूँ। डायरेक्शन कोसाइंस आपने पढ़े होंगे लोअर क्लासेस में। डायरेक्शन कोसाइंस क्या होते हैं? डायरेक्शन कोसाइंस क्या होते हैं? जैसे देखो ज़रा, मैं प्रैक्टिकली बताने की कोशिश कर रहा हूँ। This is your x axis, this is your y axis and this is your z axis. ठीक है, यहाँ पर डायरेक्शन में this is your z axis. हमने क्या किया, एक लाइन डी, ये मैंने लाइन डी, ये लाइन जो है वो एक्स एक्सिस के साथ, ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, ये जेड एक्सिस है, ये कोई लाइन है, ये कोई लाइन है, ये लाइन जो है वो एक्स एक्सिस के साथ अगर एंगल अल्फा बनाती है, वाई एक्सिस के साथ अगर एंगल बीटा बनाती है और जेड एक्सिस के साथ अगर ये एंगल गामा बनाती है, तो cos alpha, cos beta, cos gamma ये कहलाएँगे direction cosine of this line. ध्यान रखिएगा, direction cosine of this line. मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ, ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, ये जेड एक्सिस है। अगर कोई लाइन इन तीनों एक्सिस के साथ एंगल अल्फा, मतलब एक्स एक्सिस के साथ एंगल अल्फा, वाई एक्सिस के साथ एंगल बीटा, जेड एक्सिस के साथ एंगल गामा बनाए, तो इस लाइन के डायरेक्शन कोसाइन होंगे cos alpha comma cos beta comma cos gamma. ठीक है, इसको आप ध्यान में रखेंगे। और क्योंकि ये डायरेक्शन कोसाइंस की हम बात यहाँ पे डिस्कस करेंगे आगे फर्दर इन ऑर्थोगोनैलिटी रिलेशंस में किस तरह से आएंगे उसको देखते हैं हम। सो नेक्स्ट है, देखिए ज़रा ऑर्थोगोनैलिटी रिलेशन। ऑर्थोगोनैलिटी रिलेशन क्या बोल रहा है ये, let O X I and O X I dash, O X I and O X I dash, जैसे मैंने अभी आपसे थोड़ी देर पहले बात की, ओ एक्स आई का मतलब ओ एक्स वन, मतलब वो आपका ओरिजिन है, ओ से एक्स वन, ओ से एक्स टू और ओ से एक्स थ्री ऊपर की तरफ। ठीक है, जैसे ये आ गई आपकी एक्स एक्सिस, ये आपकी आ गई वाई एक्सिस, तो जेड एक्सिस जो होगी this is O X one, this is O X two and this is your O X three. ये डायरेक्शन जो है this is O X one, O X two, O X three. ठीक है, तो उसी तरीके से एक और एक्सिस है O X one dash, O X two dash and O X three dash. दो सिस्टम लिए हमने, एक लिया हमने O X one, O X two, O X three, एक लिया हमने O X one dash, O X two dash, O X three dash. With a system of coordinates and direction cosines of one system with respect to other are given as following. तो एक सिस्टम का direction cosine with respect to other system बनेंगे कैसे, ध्यान से देखना जरा, थोड़ा सा टिकलिश सा कंसेप्ट है ये। ये मैंने एक टेबल बनाया है यहाँ पे, देखिए ज़रा, ये हमने एक टेबल बनाया, ठीक है। तो किस तरीके से डायरेक्शन कोसाइन रखे हैं, एक रिलेशन रखा है। ये आपकी O X one X two X three system, ये O X one dash X two dash X three dash system, दो सिस्टम, एक सिस्टम ये है, एक सिस्टम ये है, ठीक है। तो एक सिस्टम को आप फिक्स करेंगे और दूसरे को हम वेरी करेंगे। ये बनाया मैंने साइड में बना के बताया आपको मैंने, देखो जरा, ये एक्स वन डायरेक्शन, ये एक्स टू डायरेक्शन, ये एक्स थ्री डायरेक्शन, ठीक है। ये ओरिजिन आ गया ओ। उसका क्या किया, इस एक्सिस को थोड़ा सा हमने टिल्ट किया। कैसे टिल्ट किया, जैसे देखिए ज़रा कोशिश करता हूँ बताने की। ये कुछ ऐसी स्थिति है, ये कुछ हमारे पास ऐसी स्थिति है एक्सिस की, ये एक्सिस की ऐसी स्थिति है, ठीक है। ये एक्स वन डायरेक्शन, ये एक्स टू डायरेक्शन, ये एक्स थ्री डायरेक्शन, ये पॉइंट ओ। इसको मैंने टिल्ट किया, ये ऐसे, ये ऐसे। जब ऐसे टिल्ट किया तो ये कुछ ऐसी स्थिति बन जाएगी। देखिए ज़रा इस डायग्राम को ध्यान से देखें ज़रा, जो आपकी ब्लू कलर से है X one direction, X two direction, X three direction. जब इसको मैंने थोड़ा सा ऐसे ऐसे करके थोड़ा सा टिल्ट किया तो टिल्ट करके जो एक्स वन थी वो चलेगी एक्स वन डैश के ऊपर। मान लीजिए ये एंगल अल्फा के ऊपर टिल्ट करेगी, अगर ये अल्फा के ऊपर टिल्ट की तो ऑटोमेटिकली एक्स टू डायरेक्शन भी अल्फा डायरेक्शन अल्फा एंगल के ऊपर टिल्ट कर जाएगी। तो this is your X two dash. उसी तरीके से एक्स थ्री डायरेक्शन भी अल्फा एंगल के ऊपर टिल्ट करके बन जाएगी एक्स थ्री डैश। अब अगर आप ध्यान दें तो यहाँ पर X one, X two, X three ये डायरेक्शन बन गई, X one dash, X two dash, X three dash ये डायरेक्शन बन गई। तो हमने यहाँ पर जो ये जो मैंने डायग्राम बनाया, ये जो मैंने टेबल बनाया है यहाँ पे O X one, O X two, O X three, O X one dash, O X two dash, O X three dash. तो हम क्या करेंगे, एक एक्सिस को फिक्स करेंगे और दूसरी को वेरी करेंगे। जैसे देखो मैंने एक्स वन को फिक्स किया, एक्स वन लाइन को फिक्स किया और एक्स वन के डायरेक्शन डायरेक्शन cosine with respect to X one dash, with respect to X two dash, with respect to X three dash. तो एक्स वन के direction cosine with respect to X one dash ले लिए L one one, X one के डायरेक्शन को साइन एक्स टू डैश के साथ ले लिए L one two, X one के डायरेक्शन को साइन एक्स थ्री डैश के साथ ले लिए एल वन थ्री। बेसिकली ये L one one, L one one, L one one, L one two, L one three होंगे क्या, मैं भी बात करूँगा इनकी। उसी तरीके से फिर एक्स टू लाइन को फिक्स किया, एक्स टू डायरेक्शन को फिक्स किया तो एक्स टू के डायरेक्शन के साइन डायरेक्शन को साइन एक्स टू के डायरेक्शन को sine with respect to X one dash L two one, L two two, L two three. देखो जरा, जब वन को फिक्स किया तो फर्स्ट फर्स्ट फिक्स फिक्स हो रहा है, जब टू को फिक्स किया तो दूसरा फर्स्ट फिक्स फिक्स हो रहा है और बाकी वेरी कर रहे हैं, और जब एक्स थ्री को फिक्स किया तो ये फर्स्ट फिक्स थ्री फिक्स हो रहा है। तो इसका मतलब ओ एक्स आई के direction cosine with respect to O X I dash होंगे L one one, L one two, L one three, L two one, L two two, L two three, L three one, L three two, L three three. और उसी तरीके से फिर उल्टा चलो, अगर हम डैश वाले को फिक्स करेंगे तो ओ एक्स वन डैश के direction cosine with respect to X one हो जाएंगे L one with respect to X two L two one with respect to X three L three one. और उसी तरीके से ओ एक्स टू डैश के ये बन जाएंगे, ओ एक्स थ्री डैश के ये बन जाएंगे। और उसके बाद यहाँ पर हमारे पास ये छः रिलेशन बनते हैं, इनके छः छः रिलेशन बनते हैं। कैसे देखो कैसे बनते हैं, L one one square plus L one two square plus L one three square equal to one, L two one square plus L two two square plus L two three square equal to one, L three one square plus L three two square plus L three three square equal to one. तीन ये बन गए और तीन बन गए पहले दूसरे रो के एलिमेंट की गुणा L one one into L two one plus L one two into L two two plus L one three into L two three equal to zero, फिर L two one into L three one plus L two two into L three two plus L two three into L three three equal to zero, फिर L one one L three one plus L one two into L three two plus L one three into L three three equal to zero. तीन रिलेशन ये बनेंगे, तीन आपके स्क्वायर वाले बनेंगे, तो टोटल बनेंगे ये छः रिलेशन किसके, ओ एक्स आई के with respect O X I dash, और छः फिर बनेंगे आपके कॉलम्स में। इसका स्क्वायर जमा इसका स्क्वायर जमा इसका स्क्वायर इक्वल टू वन, इसका स्क्वायर जमा इसका स्क्वायर जमा इसका स्क्वायर इक्वल टू वन, इसका स्क्वायर जमा इसका स्क्वायर जमा इसका स्क्वायर इक्वल टू वन, और साथ में आमन सामने गुणा, इसकी गुणा इसके साथ जमा इसकी गुणा इसके साथ जमा इसकी गुणा इसके साथ जीरो, इसकी गुणा इसके साथ जमा इसकी गुणा इसके साथ जमा इसकी गुणा इसके साथ जीरो, फिर इसकी गुणा इसके साथ जमा इसकी गुणा इसके साथ जमा इसकी गुणा इसके साथ जीरो। ठीक है, तीन ये बनेंगे। अब बनेंगे कैसे देखो जरा, ये तो मैंने आपको बता दिया, अब बनेंगे कैसे देखिए जरा। <clears throat> ये मैंने सिस्टम बनाया है यहाँ पे, ध्यान से देख लेना, मैं एक समझाऊंगा बाकी सारे सेम है। जैसे मैंने क्या किया, एक्स वन लाइन फिक्स कर दी यहाँ पे। अब हमारी जो एक्सिस हैं वो हैं O X one dash, this point is O, O X one dash, O X two dash, O X three dash. तो O X one dash, O X two dash, O X three dash के, के विद रिस्पेक्ट, मतलब इस एक्स वन लाइन के डायरेक्शन कोसाइन, इस एक्स वन लाइन के direction cosine O X one dash, O X two dash और ओ एक्स थ्री डैश से क्या होंगे देखो। तो क्या नाम दिया था हमने, L one one, X one के direction cosine O X one dash के साथ L one one, X one के direction cosine x to direction के साथ एल वन टू। देखो कैसे बनेगा। अब डायरेक्शन कोसाइन कैसे डिफाइन किया था मैंने, जब कोई लाइन इन एक्सिस के साथ एंगल अल्फा बीटा गामा बनाए, मतलब ये एक्स वन डायरेक्शन जो है X one dash, X two dash, X three dash के साथ जो एंगल बनाएगी उन एंगल का लेना कॉस। तो देखो ज़रा एक्स वन का एंगल एक्स वन डैश के साथ कितना है अल्फा, तो इसका मतलब पहला डायरेक्शन कोसाइन क्या हो जाएगा कॉस अल्फा। उसका एक्स वन का एंगल एक्स टू डैश के साथ देखिए ज़रा, एक्स टू डैश के साथ यहाँ से लेकर यहाँ तक नाइन्टी डिग्री, ये आ गया एंगल अल्फा, तो ये कितना हो जाएगा नाइन्टी प्लस अल्फा। तो एक्स वन का एंगल एक्स टू डैश के साथ नाइन्टी प्लस अल्फा और एक्स वन का एंगल एक्स थ्री डैश के साथ नाइन्टी, तो इसका मतलब एल वन वन हो गया cos alpha, L one two हो गया cos of ninety plus alpha, ठीक है, और एल वन थ्री हो गया कॉस ऑफ नाइन्टी, ये आ गया। तो cos alpha as it is, L one two हो गया cos ninety plus alpha is minus sine alpha, L one three cos ninety is equal to zero, ठीक है। तो L one one, L one two, L one three आपके पास आ गए। एल वन वन होता है cos alpha, L one two होता है minus sine alpha, L one three होता है जीरो। उसी तरीके से अब, अब एल टू वन का मतलब देखो, पहला फिक्स, फिक्स करने का मतलब कि एक्स वन डायरेक्शन फिक्स किया आपने। अब L two one, L two one, L two two, L two three, तो इसमें क्या हो रहा है टू फिक्स हो रहा है, टू का मतलब एक्स टू को फिक्स किया, बोलने का मतलब एक्स टू का एंगल एक्स वन डैश के साथ। देखिए जरा एंगल हमेशा आपका पॉजिटिव डायरेक्शन के साथ होता है, ध्यान रखना। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक एंगल अल्फा हुआ, तो यहाँ से लेकर यहाँ तक एंगल नाइन्टी है, तो ये कितना हो गया, ये कितना हो गया नाइन्टी माइनस अल्फा। तो इसका मतलब एक्स टू का एंगल एक्स वन डैश के साथ आया नाइन्टी माइनस अल्फा, तो एल टू वन हो गया cos of ninety minus alpha which is equal to sine alpha.
उसके L two two L two two का मतलब एक्स टू और एक्स टू डैश के बीच एंगल एक्स टू और एक्स टू डैश के बीच में एंगल कितना है? अल्फ़ा तो ये बन गया कॉस अल्फ़ा और उसके बाद एक्स टू और एक्स थ्री डैश के बीच में हालाँकि इस डायग्राम में आपको ये आमने सामने नज़र आ रहे हैं, पर ये आमने सामने नहीं बेसिकली ये ये ऐसे हैं। They are perpendicular to each other ये x two dash x two और एक्स थ्री डैश आपस में परपेंडिकुलर जो कि आपको ऐसी नज़र आ रही है। तो इनके बीच में एंगल नाइन्टी डिग्री हो गया तो ये हो गया कॉस नाइन्टी ठीक है? तो cos ninety minus alpha sine alpha ये बन गया कॉस अल्फ़ा ये बन गया ज़ीरो अब देखो ज़रा, ये मैंने दो की बात की, उसी तरीके से L three one L three two L three three you can find अब मैं जो मेन मुद्दे पे आता हूँ, देखो जरा सेम का स्केयर और जमा वन होती है, देखो जरा L one one square plus L one two square plus L one three square क्या आना चाहिए वन आना चाहिए। तो उसका देखो जरा L one one square plus L one two square L one one square कितना बन जाएगा? Cos square alpha plus minus sine alpha का होल स्क्वायर तो प्लस हो जाएगा तो ये बन गया cos square alpha plus sine square alpha plus zero हो गया वन तो इसका L one one square plus L one two square plus L one three square हो गया वन उसी तरीके से एल टू वन का स्क्वायर मतलब साइन स्क्वायर अल्फ़ा इसका square plus cos square alpha plus zero फिर वन हो गया। तो इसका L two one square plus L two two square plus L two three square भी वन हो गया। And same on the same line L three one square plus L three two square plus L three three square equal to one लेकिन डिफरेंट का मल्टीप्लिकेशन और एडिशन जो है वो ज़ीरो होती है। देखो L one one into L two one cos alpha into sine alpha plus L one two into L two two minus sine alpha into cos alpha यहाँ कॉस अल्फ़ा साइन अल्फ़ा यहाँ minus sine alpha cos alpha cancel हो गया ज़ीरो और लास्ट वाले तो ज़ीरो ही है। तो इसका मतलब L one one into L two one plus L one two into L two two plus L one three into L two three equal to zero. So this is the way how they are equal to zero जो कि मैंने यहाँ पे लिखे हैं। अब देखो ज़रा। तो ये मेंशन किया है where L one one L one two L one three are direction cosines of O X one O X one का डायरेक्शन कोसाइन है ये with respect to this this and this उसी तरीके से L one one L two one L three one अगर कॉलम में चलेंगे तो L one one L two one L three one are direction cosines of this O X one dash with respect to O X one O X two and O X three ठीक है ऑन द सेम लाइन्स बाकी we can define here six possible relations of the type will be अब छः पॉसिबल रिलेशन क्या बनेंगे? अभी बता दिया मैंने आपको, फिर से रिपीट कर रहा हूँ, इसका स्क्वायर जमा, इसका स्क्वायर जमा, इसका स्क्वायर इक्वल टू वन ये देखो लिखा नीचे। दूसरा बनेगा इसका स्क्वायर जमा, इसका स्क्वायर जमा स्क्वायर इक्वल टू वन तीसरा बनेगा इसका स्क्वायर जमा, इसका स्क्वायर जमा, इसका स्क्वायर इक्वल टू वन चौथा बनेगा फिर आमने सामने गुणा। पहले दूसरे रो के एलिमेंट की गुणा और जमा, ये लिखा है। फिर दूसरे और तीसरे रो के एलिमेंट की गुणा और जमा, फिर पहले और तीसरे रो के एलिमेंट की गुणा और जमा। तो मैं फ़िलहाल ले रहा हूँ, हम एक करेंगे और उसी तरीके से बाकी निकाल देंगे। तो पहले लिया मैंने इसका स्क्वायर जमा, इसका स्क्वायर जमा स्क्वायर इक्वल टू वन और दूसरा ले लिया इसकी गुणा फ़र्स्ट और सेकंड रो के एलिमेंट की गुणा ज़ीरो के बराबर। <coughs> गुणा और जमा। ठीक है जी तो ये दो रिलेशन लिखे मैंने। एल वन वन स्क्वायर को we can write L one one into L one L one two square को we can write L one two into L one two उसी तरीके से L one three into L one three equal to one अब ध्यान से देखना इसको, मैं इसको टेंसर फॉर्म में कन्वर्ट कर रहा हूँ। How we can convert it into tensor form so in tensor form it can be written as last videos में आपसे मैंने काफ़ी डिटेल में बात की टेंसर्स की। अब इन टेंसर्स में अगर ध्यान से देखें तो यहाँ देखो ज़रा सेकंड क्वेश्चन देखो पहले।
सेकंड सफिक्स इज़ फिक्स्ड देखो one one two two three three यहाँ पर भी देखो second suffix is fixed one one two two three three तो क्या करना है? ये है L I J L I J type L I J L I J type पर यहाँ पर क्या है? सेकंड सफिक्स फिक्स है और वेरी कॉर्नर कर रहा है पहला और दूसरा सफिक्स पहला और दूसरा सफिक्स उसको कैसे, जो सेकंड सफिक्स फिक्स है उसको ले लिया मैंने जे जो सेकंड सफिक्स फिक्स है one one two two three three इसको ले लिया मैंने जे और जो फ़र्स्ट सफिक्स है एक को मैंने नाम दे दिया आई एक को नाम दे दिया मैंने के तो ये बन जाएगा L I J L K J equal to जो सेम सफिक्स है उसको हम छोड़ देते हैं। ध्यान रखिए, याद करिए इसको। जो सेम सफिक्स है उसको छोड़ देते हैं, जो डिफरेंट सफिक्स हैं वो डेल्टा के साथ आ जाते हैं। और इसको हम बोलते हैं क्रोनेकर डेल्टा, जिसकी बात हमने लास्ट वीडियो में की थी। और इसकी खासियत क्या होती है, इसकी वैल्यू या ज़ीरो होगी या फिर वन होगी। मतलब अगर आई और के सेम होंगे तो इट इज़ वन, आई और के डिफरेंट होंगे तो इट इज़ ज़ीरो. ठीक है जी? तो ये L I J L K J equal to delta I K this is known as orthogonality relation और ये जो रिलेशन है this relation itself represents six equations of which two equations are this ये जो रिलेशन लिखा मैंने this relation itself represents six relations दो ये लिखे हैं, बाकी चार बता दी मैंने आपको, इसका स्केयर जमा, इसका स्केयर जमा, इसका स्केयर इक्वल टू वन इसकी गुणा इसके साथ, इसकी गुणा इसके साथ, इसकी गुणा इसके साथ जमा करके ज़ीरो फिर नेक्स्ट सेट बनेगा, इसका स्केयर जमा, इसका स्केयर जमा, इसका स्केयर इक्वल टू वन और पहले और तीसरे रो के एलिमेंट की गुणा और जमा इक्वल टू ज़ीरो तो ये जो छः इक्वेशन बनेंगी this represent itself this system और वो छः इक्वेशन आप इससे निकाल सकते हैं कैसे? पहले के की वैल्यू वन फिक्स कर लो, फिर आई की वैल्यू वन फिक्स कर लो जे की वैल्यू वन टू थ्री दे दो, फिर के की वैल्यू टू फिक्स कर लो आई की वैल्यू टू फिक्स कर लो जे की वैल्यू वन टू थ्री दे दो, अपने आप ये रिलेशन आपके बढ़ना शुरू हो जाएँगे। तो इन जनरल कहने का मतलब ये हुआ कि ये जो आपके, ये जो आपके पॉसिबल रिलेशंस हैं छः, इन कौन से छः? रो वाइज रो वाइज मतलब ओ एक्स आई के direction cosine with respect to O X I dash they are given by this result उसी तरीके से फिर हम चलेंगे कॉलम्स में। तो कॉलम्स में कैसे चलेंगे? ओ एक्स आई डैश के direction cosines with respect to O X one O X two O X three तो कैसे बनेंगे? इसका स्क्वायर जमा इसका स्क्वायर जमा इसका स्क्वायर इक्वल टू वन इसका स्क्वायर जमा इसका स्क्वायर जमा इसका स्क्वायर इक्वल टू वन इसका स्क्वायर जमा इसका स्क्वायर जमा इसका स्क्वायर इक्वल टू वन फिर आमने सामने गुणा करके जमा ज़ीरो ठीक है? आमने सामने इनको मल्टीप्लाई करेंगे, जमा करेंगे ज़ीरो आएगा। तो पहला सेट बनेगा, पहला दूसरा कॉलम फिर दूसरा तीसरा कॉलम फिर पहला तीसरा कॉलम और इनसे बना हमारा ये नेक्स्ट रिलेशन देखो जरा। Also six more possible relation of the type will be ये आ गया। अब इसमें अगर ध्यान दें तो इसमें देखो, इसमें फ़र्स्ट फिक्स फिक्स है, देखो one one two two three three उसमें, इसमें भी फ़र्स्ट फ़र्स्ट फिक्स फिक्स होगा, ठीक है? और जो फ़र्स्ट फ़र्स्ट फिक्स फिक्स है उसको मैंने कर दिया आई सेम पीछे किया था, जो सफिक्स फिक्स हैं उसको एक नाम दे देंगे और बाकी जो वेरी कर रहे हैं उनको हम, इनको मैंने आई बोल दी तो उसको जे और के बोल दी। तो क्या बोला था मैंने, जो फिक्स है उसको छोड़ के जो वेरी कर रहे हैं उसको डेल्टा के साथ लगाना आपने। तो this itself represents other six relations. तो ये थोड़ा सा टिकलिश सा काम है जो मैंने अभी बोला है, इसको ध्यान से आपने ऑब्जर्व करना, सुनना है और अपने आप कॉपी में लिखें तो आपको अपने आप समझ आ जाएगा। उसके बाद है नेक्स्ट है स्ट्रेन टेंसर। क्या होते हैं स्ट्रेन टेंसर? स्ट्रेन टेंसर का मतलब है यहाँ पे स्ट्रेन टेंसर, इसको लिखते हैं हम ये ई आई जे से। हमने लास्ट वीडियो में बात की थी, एक था स्ट्रेस एक था स्ट्रेन। स्ट्रेन को लिखते हैं हम ई आई जे से, तो आई और जे की जगह मैं यूज़ कर रहा हूँ एक्स वाई जेड। आई की वैल्यू एक्स, जे की वैल्यू वाई, के की वैल्यू जेड। तो ई एक्स एक्स याद करो इसको। ई एक्स एक्स का मतलब यू का derivative with respect to x, small u, small u का derivative with respect to x. Y y का मतलब स्मॉल we का derivative with respect to y, और जेड जेड का मतलब स्मॉल डब्ल्यू का डेरिवेटिव विद रिस्पेक्ट टू, याद ये याद करो, ये डिफाइन इसकी। उसका ई एक्स वाई लिखो या ई वाई एक्स लिखो, ई एक्स वाई लिखो या ई वाई एक्स लिखो, इसका फार्मूला है half curly u over curly y plus curly v over curly x, याद करो इसको भी। E Y Z, E Y Z हो गया half curly v over curly z plus curly w over curly y, और ई जेड एक्स लिखो या ई एक्स जेड लिखो, half curly w over curly x plus curly u over curly z. Then ये इनके फार्मूले याद करने हैं आपने। और ई आई जे होता है, ई आई जे मैट्रिक्स फॉर्म में लिखा E X X E X Y E X Z, मतलब पहला फिक्स फिक्स करना है एक्स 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 और दूसरा भी करना है एक्स वाई जेड। फिर इसमें पहला फिक्स फिक्स करना है वाई, जैसे पहला एक्स फिक्स किया, फिर वाई फिक्स किया, फिर जेड फिक्स किया, वाई फिक्स किया, फिर x Y Z, Z fix किया, फिर x Y Z. So this is your strain tensor in terms of matrix. इसको याद करना है, मैं बार बार बोल रहा हूँ, आगे यूज़ करेंगे। और in tensor form we can write it as E I J equal to half. ये जो इतना बड़ा सिस्टम था आपका, ये जो इतना बड़ा सिस्टम आपने लिखा है, इस इतने बड़े सिस्टम को in tensor form we can write E I J half curly u i over curly x j plus curly u j over curly x i. तो यहाँ कुछ करना, पहले आई की वैल्यू वन फिक्स कर लो, जे की वैल्यू वन टू थ्री दे दो, फिर आई की वैल्यू टू फिक्स करो, जे की वैल्यू वन टू थ्री दे दो, फिर आई की वैल्यू थ्री फिक्स करो, जे की वैल्यू वन टू थ्री दे दो, ठीक है। और यहाँ पर भी एक्स को वन बोल लो, वाई को टू बोल लो, जेड को थ्री बोल लो, तो ये अपने आप ही आपका सारा सिस्टम टेंसर फॉर्म में आ जाएगा। उसके बाद फ्लक्स, फ्लक्स होता है rate of flow per unit area, एक यूनिट एरिया में कितना फ्लो हो रहा है, that is called flux simply. और मैथमेटिकली इसकी डेफिनेशन है density into normal velocity into surface area. Density आपको पता है फ्लूइड की होगी, नॉर्मल वेलोसिटी आपको पता है नॉर्मल डायरेक्शन में जो फ्लूइड की वेलोसिटी होगी, और सरफेस एरिया जिस सरफेस के ऊपर फ्लूइड जो है वो मूव कर रहा है।
उसके बाद न्यूटन सेकंड लॉ, ये भी आपने पढ़ा होगा, सुना होगा। Newton second law of motion, the क्या बोलता है, the rate of change of linear momentum is directly proportional to the applied force. ठीक है, मतलब जो आपने बॉडी के ऊपर फोर्स अप्लाई कर रखी है that force is directly proportional to the rate of change of linear momentum. और लीनियर मोमेंटम क्या होता है, मास इनटू वेलोसिटी। और प्रोपोर्शनलिटी का साइन हटाया तो कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनलिटी आ गया के, के एम कांस्टेंट हो गया बाहर, and d d t of v is equal to acceleration. तो m is equal to k, sorry F is equal to k m into a, where k is constant of proportionality and a is dv बटा dt। तो for a time being if my applied force is 1 unit, m is mass is 1 unit, acceleration is 1 unit, तो k कितना आ जाएगा, 1 आ जाएगा। तो k is equal to 1, so F is equal to ma, and this is your equation of motion. Force, applied force on the system is always equal to mass into acceleration. और उसके बाद नेक्स्ट है result, velocity of a fluid at a time. किसी टाइम पीरियड के ऊपर वेलोसिटी क्या होगी फ्लूइड की, उसके कंपोनेंट्स क्या होंगे, उसके बारे में बात कर रहा है। जैसे let capital P having position vector r vector, बोलने का तरीका और लिखने का तरीका। P having position r vector be the position of the fluid particle at time t, T time period के ऊपर किसी पार्टिकल की पोजीशन है जिसका पोजीशन वेक्टर आर वेक्टर है, एंड पी डैश और डेल्टा टी टाइम पीरियड के बाद, डेल टी टाइम पीरियड के बाद हमने मान लिया पार्टिकल पी से कहाँ पहुँच गया, पी डैश पे पहुँच गया, तो पी के ऊपर पोजीशन आर थी, तो यहाँ पर आर पोजीशन ले ली हमने, r plus del r be a position of same fluid particle at time t plus del t. Then we define velocity of the fluid at time del t as, और ये आपको पता होना चाहिए, v is equal to limit del t approaches to zero del r del t. ये बेसिक डेफिनेशन है डेरिवेटिव की। तो जो भी फ्लूइड की वेलोसिटी होगी that is equal to limit del t approaches to zero del r del t, and this is nothing but this is your d d t of r. अगर आपको याद हो तो प्लस टू में जब आपने डेरिवेटिव स्टार्ट किया था तो ये डेरिवेटिव की डेफिनेशन थी, limit del t approaches to zero del r del t is equal to d d t of r vector. और आर वेक्टर क्या होता है पढ़ चुके हैं आप लास्ट वीडियोस में, x i plus y j plus z k. R vector is the position of any point and position is given by x comma y comma z या x i plus y j plus z k. तो इसको डिफ्रेंशिएट किया तो बन गया डी एक्स बटा d t I, d y बटा d t j, d z बटा डी टी के। और ये आपको मैं प्रीवियस बॉडी वीडियो में बता चुका हूँ। D D t of x का मतलब this is the component of velocity along x axis, जिसको हम एक्स डॉट भी बोलते हैं। डी वाई बटा डी टी का मतलब this is component of velocity along y axis and this is component of velocity along z axis. तो अलॉन्ग एक्स एक्सिस जो कंपोनेंट है उसको नाम दे दिया हमने स्मॉल you, मतलब डी एक्स बटा डी टी को बोल दिया हमने स्मॉल यू, डी वाई बटा डी टी को बोल दिया हमने स्मॉल वी, डी जेड बटा डी टी को बोल दिया हमने स्मॉल डब्ल्यू। लिखा है यहाँ पे यू इक्वल डी एक्स बटा d t, v equal d y बटा d t, W equal d z बटा डी टी।
Are the velocities of fluid particle in time del t. तो ये हमारा कुछ एक बेसिक कंसेप्ट्स थे for the purpose of this fluid dynamics. आप कोशिश करें कि ये बेसिक्स बिल्कुल अच्छे से याद कर लें, अच्छे से तैयार कर लें। अगर ये आपके अच्छे से बेसिक्स तैयार होंगे तो आगे आपको आर्टिकल करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो इसी के साथ ये बेसिक्स का काम ख़त्म हुआ। अब नेक्स्ट वीडियो हम स्टार्ट करेंगे फर्स्ट चैप्टर। सो मैं यहीं इसको स्टॉप कर रहा हूँ। Thank you, thank you very much.